दोस्तों, Bihar Beltron New Registration के लिए जो भी छात्र परेशान है वो मेरे वीडियो के अलावा किसी दूसरे चैनल का भी वीडियो देखते होंगे, जिसमें एक Job Vale Bheya आते हैं। ये इससे दो रोज़ पहले एक वीडियो बनाए थे, उस वीडियो को अगर आप लोग देखे होंगे तो पूरी तरह से निराश हो गए होंगे। मतलब उसमें कुछ भी जानकारी प्रोवाइड करवा देते हैं। आप लोग को पता होगा कि अभी Bihar बेल्ट्रॉन के पैनल में कितने स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो चुका है और कितने बाकी है। और एक लेटर जारी किया गया था जो बीपीएसएम एग्जाम के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन उस वीडियो में कुछ और ही जानकारी बताया जा रहा है। आगे वीडियो में बने रहिए, आपको वो वीडियो दिखाएंगे मतलब किस तरह से जानकारी दे रहे हैं। जब उस वीडियो को हमने देखे तो हमको भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मतलब ये कुछ भी जानकारी दे रहा है। इसमें जो न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए इंतज़ार भी कर रहे हैं वो भी उस वीडियो को देखे होंगे तो उसी रोज़ से पढ़ाई करना भी छोड़ देंगे। मतलब हम लोग पूरी दिन रात एक करके Bihar बेल्ट्रॉन में लगे हुए हैं, जिनका ज्वाइनिंग नहीं हुआ है उन सब ज्वाइनिंग कराने के चक्कर में, और हम लोग मीट पे मीट रख करके सभी स्टूडेंट मिलजुल के कार्य कर रहे हैं। हम लोग Bihar बेल्ट्रॉन एक मंथ दो मंथ में जाते ही रहते हैं, जो भी जानकारी आते हैं इस चैनल के माध्यम से आप लोग के साथ शेयर करते ही रहते हैं। तो आपको हम बता दूं कि न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए भले ही हम इतना इंतज़ार करवाए हैं, लेकिन आप लोग को अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। ये अक्टूबर तक में पूरी उम्मीद है कि न्यू वैकेंसी देखने को मिल सकता है। आपको बता दूं, इससे तीन मंथ पहले एक भी ज्वाइनिंग देखने को नहीं मिल रहा था, लेकिन हम लोग इतना धरना प्रदर्शन मंत्री जी से मिले, कितना लेटर पे लेटर दिए, तब जा कर के एलआरसी डिपार्टमेंट में अभी ग्यारह सौ अस्सी स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो रहा है। एलआरसी में ग्यारह सौ अस्सी स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो जाती है तो उसके बाद कुछ ही स्टूडेंट ज्वाइनिंग के लिए बच जाते हैं, तो उनका भी ज्वाइनिंग कब तक में हो जाएंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा।
ही इंपॉर्टेंट वीडियो है जो भी कार्यपालक सहायक से संबंधित या यूँ कहें कि Bihar के अंदर डाटा एंट्री ऑपरेटर से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं, ठीक है। तो मैं बात करने वाला हूं, जैसा कि आप लोगों को वादा किया था कि कल अनियोजित कार्य, फ्रेंड्स मैक्सिमम शेयर करना है ताकि सभी लोगों तक जो सटीक जानकारी है वो पहुंचे, और लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही जानकारी समय समय में मिलती रहे। क्योंकि आपको फ्रेंड्स बता दें कि इकलौता चैनल है जहां पे कोई भी फर्जी चीज़ें मैं आपको कभी नहीं बताता हूँ। ये छब्बीस जुलाई अगस्त का लेटर है और इसके बारे में क्या लिखा है कि कार्यपालक सहायक बनने की चाह है आप में, तो आपको बता दें कि जो पहले से पास आउट स्टूडेंट्स हैं उनकी भी संख्या पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच में है।
आप लोग अच्छे से जानते होंगे कि Bihar बेल्ट्रॉन में कितने स्टूडेंट का पैनल बनाया गया था, जिनमें तिहत्तर से ग्यारह स्टूडेंट का पैनल बनाया गया था। इसको अभी नज़र कितना आ रहा है, पाँच हज़ार और दस हज़ार के आसपास पास आउट कैंडिडेट अभी भी ज्वाइनिंग के लिए इसको नज़र आ रहा है। मतलब इसके अनुसार से अभी एक भी स्टूडेंट का ज्वाइनिंग भी नहीं हुआ है और पैनल में तीन हज़ार स्टूडेंट और बढ़ ही गया है। मतलब कुछ भी जानकारी दिया जा रहा है। और आगे और भी कुछ जानकारी दी है। एक लेटर जारी किया गया था जो बीपीएसएम एग्जाम के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन इसमें कुछ और ही जानकारी दिया जा रहा है। उसमें ये जानकारी दिया जा रहा है कि जो भी पास आउट कैंडिडेट बच गए हैं उन सब का दोबारा से एग्जाम लिया जाएगा।
बात करते हैं कि क्या आगे कुछ कहा गया है कि बेल्ट्रॉन को ये प्रेषित किया गया है कि इन लोगों को कैसे अब बेल्ट्रॉन के थ्रू ही लेना है, तो पहले इन लोगों का एग्ज़ाम होगा। यानी कि फ्रेंड्स बेल्ट्रॉन में भी जो डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो जॉब है वो फिलहाल नहीं आने वाला है, क्योंकि जो अनियोजित कार्यपालक सहायक है जिनकी नियुक्ति नहीं हुई है पहले उन लोगों को मौका देने की प्लानिंग है, ठीक है। अभी इस लेटर को पढ़ेंगे तो आप भी क्लियर हो जाएंगे।
दोस्तों, इस लेटर को मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आप अच्छे से वहां से पढ़ लीजिएगा। इस लेटर में साफ साफ ये लिखा गया है कि 2018 में जो Bihar बेल्ट्रॉन एग्जाम लिए थे बीपीएसएम का, तो उन सब का ज्वाइनिंग होता उसी टाइम में। लेकिन 2019 में जो एग्जाम लिए थे Bihar Beltron data entry operator का, उसमें जो भी स्टूडेंट पास किए थे उन सबको पैनल भी तैयार कर लिया गया था। लेकिन 2018 में जो बीपीएसएम का एग्जाम लिए थे Bihar बेल्ट्रॉन, उसका पैनल नहीं बनने के कारण पहले डीओ का ही ज्वाइनिंग शुरू कर दिए। उसके बाद लॉकडाउन भी लग गया था। लॉकडाउन जैसे लगा एक डेढ़ साल, उसके बाद बीपीएसएम का जो एग्जाम था उसका पैनल ही खत्म कर दिए। मतलब जो भी पास आउट करने थे उन सब का पैनल ही रद्द कर दिए। अब जो उसको दोबारा से एग्जाम देना पड़ेगा और सीबीटी एग्जाम देना पड़ेगा, इसके लिए एक लेटर जारी किया गया था। लेकिन उस लेटर के बारे में कुछ और ही जानकारी बताया जा रहा है। आपको बता दूं, Bihar बेल्ट्रॉन के पैनल में अभी मात्र 26 स्टूडेंट ज्वाइनिंग के लिए बाकी है, जिसमें एलआरसी डिपार्टमेंट में 1180 स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो रहा है। आपको बता दूं, एलआरसी में जैसे ही ज्वाइनिंग हो जाते ग्यारह सौ अस्सी स्टूडेंट का, उसके बाद हज़ार ग्यारह सौ के आसपास स्टूडेंट सब बच जाएंगे। उन सब का भी हम लोग ज्वाइनिंग करवा के ही छोड़ेंगे। आपको बता दूं, एलआरसी में अभी 300 प्लस स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो चुका है। एलआरसी में सभी स्टूडेंट का ज्वाइनिंग सितंबर फर्स्ट वीक तक में पूरा उम्मीद है कि हो जाएंगे। फर्स्ट वीक से पहले हो जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे प्रखंड है जहां से अधियाचना नहीं जाने के कारण वहां से ज्वाइनिंग नहीं हो रहा है। जैसे ही सारे प्रखंड से अधियाचना चले जाते हैं उतना जल्द एलआरसी का पैनल खत्म हो जाएंगे। एलआरसी में जैसे ही सभी स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो जाते हैं, उसके बाद जो स्टूडेंट बच जाएंगे उन सब का हम लोग पूरा जोर लगाकर उन सब का भी ज्वाइनिंग करवा देंगे। और न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं, आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हैं तो और बढ़िया बात है, आप लोग पढ़ेंगे, आप लोग पास करेंगे। हम अभी कितना भी चिल्ला के बोल देंगे अक्टूबर और नवंबर में आएंगे न्यू वैकेंसी, क्योंकि दूसरा चैनल पे मतलब कुछ भी जानकारी दिया जा रहा है तो उस पर मतलब सब स्टूडेंट विश्वास किए जा रहे किए जा रहे हैं। तो चैनल पॉपुलर होने से कुछ नहीं होता, उस पर जानकारी क्या दिया जा रहा है वो समझना बेहद ज़रूरी है। आगे आप लोग खुद समझदार हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोग क्लास करना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो आप लोग अपडेट लेते रहिए और न्यू रजिस्ट्रेशन का इंतजार करते रहिए।